हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं सेफ्टी किट के बारे में। सेफ्टी किट कौन सी कंपनी की होती है, ये इसकी प्राइस क्या होती है, ये किस बीमारी में काम में आती है, इसके साइड इफ़ेक्ट, बेनिफिट्स क्या होते हैं और लेने का सही तरीका क्या होता है। देखिए, सबसे पहले तो हम ये जानते हैं कि सेफ्टी किट हम लेते क्यों हैं। सेफ्टी किट अनचाही प्रेगनेंसी हो जाती है, उसको टर्मिनेट करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। या अनप्रोटेक्टेड सेक्स हुआ है और आपको प्रेगनेंसी रुक गई है, या आप उस प्रेगनेंसी को रखना नहीं चाहते या कंटिन्यू नहीं करना चाहते हैं, आपको प्रेगनेंसी हटाना है, तब हम इसका यूज़ कर सकते हैं। ओके, जब भी आपको प्रेगनेंसी हुई है तो सबसे पहला काम आपको ये करना है कि अगर आप प्रेगनेंसी रोकना रखना नहीं चाहते हैं तो आपको अपने नज़दीकी डॉक्टर के पास जाना है, चेकअप करवाना है, उसके बाद ही आपको डिसीज़न लेना है कि आपको टैबलेट लेना है या नहीं लेना है। ओके, ये टैबलेट लेने से पहले आपको कुछ चीज़ों के बारे में ध्यान होना चाहिए, आपको इन सब चीज़ों का नॉलेज होना चाहिए कि आप ये टैबलेट ले रहे हैं तो इसके क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं और किन किन फीमेल्स को ये बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। देखिए, ये प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करती है, इसलिए ये दवाइयाँ या ये मेडिसिन सिर्फ फीमेल के लिए होती है। तो उन फीमेल्स को जो भी ये लेती हैं उनको कुछ चीज़ों या इन बातों के बारे में पता होना चाहिए, जैसे कि आपकी एजेस को लेने के लिए सही होनी चाहिए। अगर आप मैरिड हैं और आप ले रहे हैं तो आप कोशिश करें कि फ़र्स्ट टाइम जो भी आपको प्रेगनेंसी रुकी है तो आप उसको टर्मिनेट ना करें, क्योंकि आगे चल कर के कई बार इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम शो होती है। दूसरी बात यह है कि आपकी प्रेगनेंसी ज़्यादा टाइम की नहीं होनी चाहिए। जब भी आपका पीरियड मिस होता है, इसको लेने की प्रोसेस क्या होती है, या फिर आपको किन चीज़ों का और ध्यान रखना है कि अगर आपको ब्लड प्रेशर है, शुगर है, थायराइड है, तो ऐसी कंडीशन में, या फिर आप ब्लड को पतला करने की दवाई ले रहे हैं तो ऐसी कंडीशन में आपको खुद से दवाइयाँ कभी नहीं लेना है, क्योंकि कई पेशेंट है जो खुद से दवाई लेकर के खा लेते हैं और कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती, केस क्लियर भी हो जाता है, पर कई बार केस बिगड़ जाता है, काफ़ी चांस होता है। ठीक है, तो अब हम अपनी मेन बात पे आते हैं कि इसको लेने से पहले आप किन किन चीज़ों का ध्यान रखें। देखिए, सबसे पहला तो कि आपको प्रेगनेंसी हुई, यानी कि आपका पीरियड मिस हुआ है, तो पीरियड मिस होने के बाद में आपको प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखना है। जब भी आपका प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आ जाता है और आप उस प्रेगनेंसी को नहीं रखना चाहते हैं, तब ऐसी कंडीशन में आप इसको ले सकते हैं। ठीक है, लेने का वही मैंने बोला कि आप नज़दीकी डॉक्टर के पास जाइए, खुद से आपको कभी नहीं लेना है। ठीक है, दूसरी बात, आपकी प्रेगनेंसी वन मंथ से ज़्यादा की होनी चाहिए और टू मंथ से ऊपर की नहीं होनी चाहिए, यानी कि तीस दिन से ऊपर की होनी चाहिए प्रेगनेंसी आपकी और उधर पैंसठ दिन से ऊपर की नहीं होनी चाहिए, यानी कि पैंसठ दिन से कम होना चाहिए, ठीक है। कई बार आ, कई फीमेल्स खा लेती हैं और पीरियड्स नहीं आते, तो उसके भी कई कारण होते हैं। उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी कि इस किट को लेने के बाद में अगर आपके पीरियड्स नहीं आते तो क्या-क्या कारण हो सकते हैं, ठीक है। अब इसको लेने का सही तरीका क्या होता है, इसमें पांच टैबलेट होती है जो कि मिफेप्रिस्टोन और मिसोप्रोस्टल को मिलाकर के बनाई जाती है, ठीक है। देखिए ये काम कैसे करती है। इसमें मिफेप्रिस्टोन की एक टैबलेट होती है जो कि 200 मिलीग्राम की होती है और मिसोप्रोस्टल की चार टैबलेट होती है आपकी जो कि दो दो सौ एम जी की या मिलीग्राम की होती है। पूरी टैबलेट 1000 मिलीग्राम की होती है जो कि इस टाइप की दिखाई देती है। एक पैक में यानी कि एक स्ट्रिप में पांच टैबलेट होती है, एक मिफेप्रिस्टोन होती है और चार मिसोप्रोस्टल होती है। मिफेप्रिस्टोन का काम होता है जो सबसे बड़ी वाली टैबलेट आप खाते हैं तो वो काम कैसे करती है, ये आपके प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स को रोक देती है, यानी कि प्रेगनेंसी के लिए प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स का लेवल या कंटिन्यू होना सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। तो ये हमारे प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स का सिक्रेशन जो होता है उसको ये रोक देती है, ठीक है। जब आप मिसोप्रोस्टल की चार टैबलेट लेते हैं तो उनका काम क्या रहता है कि हमारी बच्चेदानी में दर्द यानी कि कंट्रक्शन शुरू करती है, बच्चेदानी में दर्द पैदा करती है और बच्चेदानी का मुंह खुलने के बाद में जो भी प्रोडक्ट अंदर रहता है यानी कि ब्लीडिंग के थ्रू वो सब बाहर निकाल देती है। ये काम मिसोप्रोस्टल का होता है, ठीक है। और मिफेप्रिस्टोन का काम होता है कि आपके हार्मोन्स को, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स को रोक देती है और बच्चेदानी का मुंह खोलती है, यानी कि बच्चेदानी का मुंह ओपन करती है, सर्विक्स को ओपन करती है। तो ये काम मिसोप्रोस मिफेप्रिस्टोन का होता है। और मिसोप्रोस्टल का काम होता है कि बच्चेदानी में कंट्रक्शन करती है और उसको बाहर करती है जो भी प्रोडक्ट है। लेने की सही प्रोसेस क्या होती है, जब भी आप सबसे पहली वाली टैबलेट होती है जो कि सबसे बड़ी वाली दिखाई देती है मिफेप्रिस्टोन की, वो आपको पहले दिन लेना है, यानी कि आप सुबह मॉर्निंग से ले रहे हैं तो सुबह आपको 10 बजे वो लेना है, ठीक है। दूसरे दिन यानी कि नेक्स्ट डे आपको वही समय 10 बजे, एक आध घंटा आप लेट भी हो सकते हो, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। दूसरे दिन नेक्स्ट डे आपको दो टैबलेट लेना है मिसोप्रोस्टल की। आप जुबान के नीचे भी रख सकते हैं, जुबान के नीचे रख रहे तो ऑटोमेटिक घुल जाती है और आधे घंटे के बाद आप पानी पी सकते हैं। पर अगर आप उसको खा रहे हैं, ओरली आप ले रहे हैं, तो पानी के साथ में लेना है, हल्का सा नाश्ता करने के बाद में। आप पहली वाली टैबलेट लेंगे फर्स्ट डे तो वो भी नाश्ता करने के बाद में या खाना खाने के बाद में ही ले, हल्का सा खाना खाना है या नाश्ता करना है, खाली पेट आपको नहीं लेना है, ठीक है। जब आप पहली वाली टैबलेट लेंगे तो आपको कोई भी सिम्टम्स दिखाई नहीं देते हैं।
कि पेट दर्द होना, कि ब्लीडिंग होना, चक्कर, घबराहट, उल्टी, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। बहुत कम केसेस में ऐसा होता है कि आपको पहले वाली टेबलेट लेने के बाद में कोई लक्षण दिखाई दे। नेक्स्ट डे आप दो टेबलेट लेंगे मिसोप्रोस्टल की, वही समय दस बजे, वो नाश्ते के बाद में या हल्का सा खाना खाने के बाद में लेंगे। अगर आप जुबान के नीचे रख रहे हैं तो आप रख सकते हैं, आधे घंटे तक आपको पानी नहीं पीना है, ठीक है। और अगर आप जुमा जुबान के नीचे यानी कि जीभ के नीचे रखना आपको अच्छा नहीं लग रहा है, या अगर आप सोचते हैं कि कैसा टेस्ट है इसका, तो आप उसको पानी के साथ में ओरली खा सकते हैं, यानी कि आपने टेबलेट मुंह में डाली, पानी पिया, वो अंदर चली गई, यानी कि चबाना नहीं है, ठीक है। उसके बाद में आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। मिसोप्रोस्टल की दो टैबलेट खाने के बाद में कि आधे घंटे तक आपको उल्टी नहीं होनी चाहिए। अगर आपको उल्टी हो गई आधे घंटे से पहले तो टैबलेट बाहर निकल जाती है और वो काम नहीं करती है। अगर आपके साथ भी ऐसा हुआ है तो आपको अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए, ठीक है। तो उसकी जगह वो आपको दूसरी टैबलेट देंगे खाने के लिए, क्योंकि सभी का केस या मामला अलग-अलग होता है। आपकी दो टैबलेट और बच रही तो वो आपको नेक्स्ट डे लेना है, यानी कि अगले दिन फिर उसी टाइम पे लेना है मिसोप्रोस्टल की दो टैबलेट और। अब आप मिसोप्रोस्टल की दो टैबलेट लेंगे तो आपको उल्टी हो सकती है, यानी कि उसके जो लेने के बाद में कुछ लक्षण दिखाई देते हैं, उससे हम ये समझ सकते हैं कि हमारी प्रोसेस ठीक-ठीक हो रही या नहीं हो रही। दूसरा लक्षण आपको दिखाई दे देगा लेने के आधे घंटे के बाद में या एक घंटे तक भी आपको लक्षण दिखाई दे सकते हैं कि पेट के निचले हिस्से में, पेड़ों में या बच्चेदानी में दर्द होता है या ऐंठन होती है। ये मिसोप्रोस्टल की नेक्स्ट डे जब आप दो टैबलेट लेंगे तो आपके चार से छः घंटे के अंदर अंदर ब्लीडिंग शुरू हो जाती है। जैसे कि आप दस बजे ले रहे हैं तो शाम के चार बजे से पहले पहले, शाम के छः बजे से पहले पहले आपकी ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। फिर नेक्स्ट डे आप दो टैबलेट और लेंगे तो आपके कुछ टिश्यूज़ यानी कि क्लॉट्स निकलेंगे, टुकड़े निकलेंगे, ब्लड भी आएगा और आपको दस दिन तक ब्लीडिंग होती रहेगी, या पाँच छः दिन तक तो तेज ब्लीडिंग होती है, फिर धीरे धीरे करके बंद हो जाती है दस बारह दिन में, ठीक है। और अगर आपके साथ में ऐसा हुआ है कि आपने पूरी पांचों टैबलेट खा ली और आपको ब्लीडिंग एक बूंद भी नहीं हुई, तो फिर आपको आपने जिस डॉक्टर से ये मेडिसिन ली थी आपको उनके पास जा कर के दिखाना है, अल्ट्रासाउंड करवाना है, फिर वो डॉक्टर बताएंगे कि आपको नेक्स्ट प्रोसेस क्या करना है। और अगर आपको ऐसी कोई प्रॉब्लम हुई है या फिर आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपने टेबलेट खाई, थोड़ी सी ब्लीडिंग हुई, फिर पीरियड्स बंद हो गए, फिर पीरियड्स आए, फिर बंद हो गए, अगर आपके साथ भी ऐसी प्रॉब्लम हुई है तो आप मुझसे भी अपॉइंटमेंट लेके आप जानकारी ले सकते हैं।
अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करते हैं कि ये टैबलेट लेने के बाद में आपके साइड इफ़ेक्ट चार पाँच दिन तक ही दिखाई देते हैं। उसमें आपको उल्टी हो सकती है, उल्टी तो बहुत कम होती है, एक आध बार हो सकती है, बार बार नहीं होती है। दस्त लग सकते हैं आपको, पेट के निचले हिस्से में दर्द होता है, थोड़ी कमजोरी फील हो सकती है, बुखार हो सकता है और ब्लीडिंग काफ़ी हेवी हो सकती है। अगर आपको ब्लीडिंग इतनी तेज़ हो रही कि हर आधे घंटे में या एक घंटे में पेड चेंज करना पड़ रहा तो फिर आप अपने डॉक्टर के पास जा कर के आप बता सकते हैं, आपको घर में वेट नहीं करना है। और अगर आपकी ब्लीडिंग ऐसी हो रही कि तीन चार घंटे में पेड चेंज कर रहे तो फिर वो एक नॉर्मल ब्लीडिंग है, आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब हम बेनिफिट्स के बारे में बात करते हैं। ये तो हो गए आपके साइड इफ़ेक्ट। इसके साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा लंबे टाइम तक नहीं देखे जाते हैं, जब तक इसका असर होता है चार पाँच दिन तब तक ही ये साइड इफ़ेक्ट दिखाई देते हैं। अब हम बेनिफिट्स के बारे में बात करते हैं। देखिए इसके बेनिफिट्स क्या है कि आपकी जो प्रेगनेंसी थी वो टर्मिनेट यानी कि रिमूव हो जाती है, ये बेनिफिट्स होता है इसका। और अगर आपको ब्लीडिंग हो रही, बंद हो रही, फिर शुरू हो रही, फिर बंद हो रही, तो फिर आप ऐसी कंडीशन में ये समझ सकते हैं कि आपका केस क्लियर नहीं हुआ है, आपको प्रॉब्लम है, आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें और डॉक्टर से नहीं कर पा रहे तो आप हमसे भी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट लेकर के आप बात कर सकते हैं। अगर ये वीडियो देखते टाइम आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप कमेंट्स करके मुझसे पूछ सकते हैं। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।